हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं धनेश हूँ और आप krishak india Krishak Bharat देख रहे हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से इनको मैं सर्दियों से बचाने के लिए tetracycline देता हूं। और वैसे भी अब ठंड का मौसम चालू हो गया है, तो ठंड के मौसम में आप कोई दवा रखें चाहे न रखें, tetracycline या लिक्सन, मेरे को तो ज़्यादा अच्छा tetracycline लगता है तो मैं उसका उपयोग करता हूं। तो tetracycline ज़रूर रखें, एंटीबायोटिक है, मुर्गियों में सर्दी आने नहीं देता है। और जो मौसम अभी चेंज हो रहा है, ठंड का मौसम आ रहा है, तो इस मौसम में ज़्यादातर हम मुर्गियों में सर्दी की बीमारी देखते हैं। तो इसलिए सर्दी से बचाने के लिए tetracycline दें और साथ में सिट्रीजिन जो एक टेबलेट आता है उसको भी आप दे सकते हैं। अगर आपके मुर्गियों को कोई भी बीमारी नहीं है फिर भी आप 20 दिन 25 दिन में एक बार tetracycline को चला दें तो उनको एंटीबायोटिक मिल जाएगा और वो बीमार नहीं पड़ेंगी। साथ ही साथ अगर आपके पास ऐसे मुर्गियां हैं जो अंडा दे रही हैं तो उनको आप कैल्शियम के लिए ऑस्टोवेट दे दें और मल्टीविटामिन के रूप में आप उन्हें विमराल दे दें। तो इतना देने से मुर्गियों में बीमारी आने के चांस कम हो जाते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम इन मुर्गियों को tetracycline देते हैं। tetracycline का पाउडर है मेरे पास और बोर चालू हो गया है, चलिए चलते हैं। तो इसको आपको अच्छी तरह से धो लेना है, जो भी इसमें गंदगी दिख रहा होगा आपको, उसको आप अच्छी तरह से धो लें। उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कितने मात्रा में tetracycline को डालना है। दोस्तों अब ये देखिए, ये है tetracycline powder. अब इसको कितनी मात्रा में डालना है उसको देख लीजिए। वैसे तो नियम के अनुसार 100 मुर्गियों को 3 ग्राम दिया जाता है, लेकिन 3 ग्राम काम नहीं करता है, 4 से 5 ग्राम देना पड़ता है। और अगर आप 4-5 ग्राम को तौल नहीं पाएंगे तो आप देख लीजिए, इसको इस तरह से आप डाल सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने डाल दिया। अब इसमें मैं पानी डालूंगा, तो पानी डालने से कितना पीला होना चाहिए उसको आप एक बार देख लीजिए। ये जो है इतना पीला दिख रहा है, यानी कि थोड़ा सा इसमें tetracycline कम हो गया है। मैं इसमें और थोड़ा सा tetracycline को डालूंगा। अब वीडियो में पता नहीं धूप तो है, लेकिन इसका कलर आप लोगों को दिख रहा होगा।
ये देखिए, अब इसको हम मिलाते हैं अच्छी तरह से। तो दोस्तों, अगर आप 1 ग्राम, 2 ग्राम, 3 ग्राम tetracycline को तौल नहीं पाते हैं तो इस तरह से जो पानी है वो इतना पीला दिखना चाहिए। फिर समझ लीजिए कि उसका जो सही मात्रा है आप मुर्गियों को दे रहे हैं। चलिए अब इसको मुर्गियों को देते हैं और अंधेला में भी थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दूंगा कि कितना पीला है, तो ज़्यादा समझ आएगा। दोस्तों, जो छोटे चूजे हैं वो भी इस पानी को पीते हैं, इसलिए मैं इसे ज़मीन में ही रख देता हूँ। वैसे तो ऑटोमेटिक ड्रिंकर सिस्टम है, लेकिन अगर ऑटोमेटिक वाला जो ड्रम है पानी का वो 500 लीटर का है, तो इसमें अगर दे देता हूँ तो 30-35 मुर्गियाँ इसको एक सप्ताह में भी ख़त्म नहीं कर पाएंगी। तो इससे जो पानी है वो ख़राब हो जाएगा और मुर्गियों में बीमार आ जाएगा। तो इसलिए मैं इस डिब्बा में पानी देता हूँ मुर्गियों को। और अगर इस पानी को मैं ना हटाऊँ तो ये 2 दिन भी चल जाएगा इतना पानी, क्योंकि ठंड का मौसम है और गर्मियों में ज़्यादा ही पी जाएंगी। तो नियम के अनुसार दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया कि tetracycline को 3 ग्राम प्रति 100 मुर्गियों के हिसाब से देना है, लेकिन आप 3 ग्राम न दीजिए, 4 ग्राम तक दीजिए अगर छोटे चूजे हैं तो, और बड़ी मुर्गियां हैं तो 5 ग्राम भी दे सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट इससे नहीं होगा। हाँ, लेकिन एक बात का ध्यान रखेंगे, अगर आप मुर्गियों को ज़्यादा मात्रा में एंटीबायोटिक देते हैं तो उनका वजन बढ़ना रुक जाता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि एकदम रुक जाएगा, थोड़ा धीमी गति से वजन बढ़ता है, क्योंकि एंटीबायोटिक का जो काम होता है वो मेन काम होता है सुखाना। किसी भी चीज़ को घाव हो गया उसको सुखाएगा, वजन ज़्यादा बढ़ रहा है तो उसको भी कम करेगा, और इस तरह से एंटीबायोटिक का काम होता है कि वो किसी भी चीज़ को सुखा सकता है। इसलिए डॉक्टर इंसान को भी अगर घाव वगैरह हो जाता है तो एंटीबायोटिक ज़रूर देते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।